हेलो दोस्तों, मेरे पास एक फ़ोन है Redmi Note 7। इस फ़ोन में यहाँ पे देखो प्रॉब्लम क्या हो रहा है। DC power supply से 1 2 3 1 2 3 इस तरह रीडिंग आ रहा है और जीरो हो रहा है पावर की दबाने से। और इस फ़ोन का बैटरी कनेक्टर पर किसी भी प्रकार का शॉर्ट नहीं है। तो इसी तरह अगर प्रॉब्लम आता है आपका फ़ोन में भी, चाहे मॉडल कुछ भी हो, मॉडल से कुछ मतलब नहीं है। DC power supply लगाने का बाद और पावर की प्रेस करने से अगर आपका फ़ोन में वन टू थ्री फोर इस तरह रीडिंग आ रहा है तो आपका फ़ोन में कहीं ना कहीं पे हंड्रेड टेन परसेंट शॉर्ट होगा। और इस शॉर्ट को हम लोग DC power supply से कैसे ठीक करें, मेरा ये वीडियो देखो, समझ में आएगा। और शॉर्ट किलर काफ़ी डेंजर होता है, शॉर्ट किलर यूज़ मत करें। DC power supply से आप ठीक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों ये जो पावर आईसी है, इस पावर आईसी का आसपास में हम लोग चेक करेंगे मीटर से, देखना है कहीं ना कहीं शॉर्ट आपको मिलेगा। अगर इस तरह रीडिंग आता है वन टू थ्री फोर तो मदरबोर्ड में कहीं ना कहीं पर हंड्रेड टेन परसेंट शॉर्ट मिलेगा आपको। तो यहाँ पे देखो फुल शॉर्ट। तो इस शॉर्ट को रिमूव करने के लिए, ठीक करने के लिए थोड़ा सा रजिन का धुआँ आईसी के ऊपर में फैला देंगे, आईसी के आसपास में। अगर हो सके तो पूरा मदरबोर्ड में लगा दो रोजिन का धुआँ। फिर DC power supply four volt five ampere में रखो। और जो बूट केबल है, बूट केबल का एक प्लस एक माइनस वायर ले लो, थोड़ा सा रोजिन का धुआँ, बूट केबल का प्लस माइनस वायर। और बहुत ही आसान तरीका है, ये जो ग्राउंड है ये रखना है बॉडी पर, कहीं पे भी लगा दो। और जो प्लस वायर है, जो कैपेसिटर आपको शॉर्ट लगे उस कैपेसिटर का प्लस साइड में लगाओ, या तो दोनों साइड में लगा के चेक कर सकते हो, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमने शॉर्ट किलर नहीं लगाया, हमने क्या लगाया, DC power supply. तो इसी तरह आप दोनों साइड में लगा के चेक कर सकते हो और, और अच्छे से देखो कहाँ पे हीट हो रहा है। तो मैंने पावर आईसी का आसपास में लगा दिया रोजिन का धुआँ, और मुझे समझ में नहीं आ रहा है कहाँ पे हीट हो रहा है।
यहाँ पे देखो, तो मुझे लग रहा है कि पावर आईसी का जो दूसरा पावर आईसी है, क्योंकि इस फ़ोन में दो दो पावर आईसी है, तो इस टीना के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकता है। तो एक बार टीना को निकाल के इस आईसी का आसपास में, मतलब पूरा मदरबोर्ड में इस बार रोजिन का धुआं अच्छे से फैलाएगा। उसके बाद दोबारा DC power supply use करेंगे। शॉर्ट किलर इसलिए यूज़ नहीं करना है क्योंकि वो डायरेक्ट जला देता है और ये DC power supply आपको डायरेक्ट जलाएगा नहीं, जो चीज़ ख़राब होगा उसको हिट करेगा। तो इस पावर आईसी का आसपास में एक बार देख लो मीटर से, कहीं पे शॉर्ट वगैरह है क्या नहीं है। P M six one five zero power IC. तो यहाँ पे कहीं पर भी शॉर्ट नहीं है, यहाँ पे शॉर्ट है, यहाँ पे देखो फुल शॉर्ट। फिर भी फिर भी मदरबोर्ड में अच्छा से रोजिन का धुआं फैला दो और ये रोजिन का धुआं बहुत ही आराम से फैल जाता है। आपको करना क्या है, आयरन को ज़बरदस्त हीट में रखना है, 350 रखो और मदरबोर्ड में टच नहीं करना है, थोड़ा सा रोजिन में लगा दो और मदरबोर्ड में टच नहीं करना है। मदरबोर्ड में मदरबोर्ड का थोड़ा सा ही ऊपर में रखो आयरन को और ये ऑटोमेटिकली फैल जाता है। ठीक है, तो दोबारा कोशिश करते हैं, देखते हैं कहाँ पे हीट होते हैं, देखते हैं। ग्राउंड लगाना है बॉडी पर और ये जो प्लस वायर है कैपेसिटर का दोनों साइड में आप लगा सकते हैं, इधर उधर कुछ दिक्कत नहीं है। जब सही से लगेगा तब जो चीज़ ख़राब होगा वो गर्म हो जाएगा, हीट हो जाएगा, फिर आपको मालूम चल जाएगा कि ये चीज़ ख़राब है बोल। बहुत ही आसान है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक छोटा सा कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर हीट हो रहा है, तो इसका मतलब ये कैपेसिटर शॉर्ट है, इसको निकल के फेंको, फिर दोबारा चेक करो। बहुत ही आसान है। शॉर्ट रिमूव करने के लिए DC power supply best है, शॉर्ट क्लियर यूज़ मत करो क्योंकि वो काफ़ी डेंजर होता है। तो अभी यहाँ पे देखो थोड़ा सा भी शॉर्ट नहीं है, पहले फुल शॉर्ट था, आपने देखा होगा।
अगर DC power supply आपका गलती से भी कहीं और लग जाता है फिर भी आपका मोबाइल डेड नहीं होगा। और शॉर्ट किलर एक ऐसा चीज़ है, अगर गलती से दूसरे जगह में लग जाता है तो आपका मोबाइल बंद, हमेशा के लिए बंद, ऐसे होता है। तो दोस्तों आओ फटाफट चेक करते देखते हैं क्या मेरा ये सेट ऑन हो रहा है क्या नहीं। और आप सबको मालूम है मैं वॉइस देता हूँ घर में आके, और इस फ़ोन में कुछ अजब सा गजब सा प्रॉब्लम आया है। यहाँ पे देखो सेट ऑन नहीं हो रहा है। क्यों ऑन नहीं हो रहा है आपको अब भी मालूम चल जाएगा। सबसे पहले बैटरी देखते हैं कितना चार्ज है, फोर वोल्ट, और ये सेट ऑन नहीं हो रहा है। ये सेट ऑन होना चाहिए था लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। और ये सेट किसी दुकानदार भाई का है, उसने लेके आया और ये ऑन क्यों नहीं हो रहा है आपको अभी मालूम चल जाएगा, देख लेना। एक बार DC power supply से चेक करते हैं ना, पहले क्या हो रहा था, वन टू थ्री फोर इस तरह रेटिंग आ रहा है और जीरो हो रहा है। आप देखते हैं क्या हो रहा है और आपको भी दिखाएगा क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देखो अभी हो रहा है थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड रेटिंग आ रहा है और जीरो हो रहा है। तो ऐसा में आपको क्या समझ में आएगा मुझे बताओ। चलो सबसे पहले आप भी देख लो DC power supply में क्या रेटिंग आ रहा है, फिर बात करते हैं। यहाँ पे देखो दोस्तों, पहले क्या हो रहा था, वन टू थ्री फोर इस तरह रेटिंग आ रहा था। अब देखो फोर हंड्रेड थ्री हंड्रेड इस तरह रेटिंग आ रहा है, फिर जीरो हो रहा है। तो इसका मतलब क्या होता है कि सीपीयू का अंदर का जो बल्ब वगैरह है ये ड्राई हो गया शायद, इसलिए ऐसा हो रहा है ना। तो हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं, इस फ़ोन में ये नोट सेवन में ब्लैक पेस्ट वाइट पेस्ट किसी भी तरह का पेस्ट नहीं होता है। नोट सेवन प्रो है ये। तो आप थोड़ा सा पेस्ट लगा के ब्लोअर से हिट कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार देखते हैं अच्छे से जो टीना मैंने निकाला है क्या कोई ट्रैक मिस तो नहीं हुआ, कोई लाइन ख़राब तो नहीं हुआ। तो यहाँ पे देखो फिंगर पिन का जो कनेक्टर है ये डैमेज हो गया, ये ख़राब हो चुका है।
ठीक है, तो इससे कुछ मतलब नहीं है। जो मैंने टीना निकाला था यहाँ पे देखो, ऐसे तो किसी भी प्रकार का लाइन ब्रेक नहीं है, मुझे लग रहा है लाइन ब्रेक नहीं है। कभी कभी होता है ना टीना निकलने का चक्कर में लाइन ब्रेक हो जाता है, फिर पहले उसको देखना चाहिए अच्छे से। अगर आप काम करने का बाद में सेट ऑन नहीं हो रहा है तो पहले उसको अच्छे से देखो। और यहाँ पे देखो किसी भी प्रकार का पेस्ट नहीं है, ब्लैक वाइट कुछ भी नहीं है। थोड़ा सा पेस्ट लगा के मेरा ये मैकेनिक का ब्लोअर से अभी हीट चल रहा है थ्री फिफ्टी, 350 हीट में रख के सिर्फ करना क्या है, आईसी को थोड़ा सा ही हिलाना है। ऐसा हिलाना है थोड़ा सा कि अंदर का जो बॉल है ये दोबारा से रिसोल्डरिंग हो जाए। कभी कभी ड्राई होने का वजह से लाइन छूट जाता है ना, तो थोड़ा सा पेस्ट लगा के अगर दोबारा हिट करते हैं और थोड़ा सा आईसी को हिलाता है तो ये फिर से रिसोल्डरिंग हो जाता है। ऐसा करना और आईसी को निकल के दोबारा बैठाना सेम काम होता है, ठीक है ना। तो फटाफट मदरबोर्ड को ठंडा करके देखते हैं क्या हम लोग का प्रॉब्लम जो है 300 400 रीडिंग आ रहा है और ज़ीरो हो रहा है, क्या अभी ये सॉल्व हुआ कि नहीं। तो मैंने पहले आपको बोला था ये किसी दुकानदार का भाई का सेट है, उन्होंने पहले खोल खाल के लेके आया और उन्होंने सबसे बड़ा एक गलती किया है। तो ये मेरा पहले नज़र में नहीं आया था, अभी जब हम चेक करने गया मीटर से तब समझ में आया कि भाई साला मैंने तो बेकार आईसी को हिट किया, आईसी को बेकार से हिलाया, मेरा जो प्रॉब्लम था वो पहले ही सॉल्व हो गया था वीडियो का स्टार्टिंग में, है ना। तो यहाँ पे देखो अभी भी ऑन नहीं हो रहा है, अभी भी ऑन नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम था ही नहीं, पावर इसी सॉरी सीपीयू में प्रॉब्लम था ही नहीं। यहाँ पे देखो जैसे मैंने चार्जर लगाया ना तुरंत ड्रॉप हो गया मेरा चार्जर, ड्रॉप हो गया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब चार्जिंग के लाइन में कहीं ना कहीं पे फॉल्ट है।
यहाँ पे देखो फुल शॉर्ट, वीवर्स का लाइन में फुल शॉर्ट, जैसे पत्ता को निकल दिया अभी शॉर्ट नहीं है। और सबसे बड़ा गलती यहाँ पे देखो, ये भाई ने क्या किया है, पत्ता को उल्टा लगाया, मेन पत्ता को लगा दिया सब बोर्ड की साइड में और जो सब बोर्ड का पत्ता है वो लगाया मेन बोर्ड में। अब देखो सेट ऑन है। तो मैंने सबसे बड़ा गलती क्या किया था आपको मालूम है, मालूम चल गया होगा कि पत्ता में ध्यान नहीं दिया था और बेकार में सीपीयू एमएमसी को हिला दिया। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलो। Thank you so much.